हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। आज की वीडियो के ऊपर हम बात करने जा रहे हैं कि हम लोग किस तरह से दोस्तों मोदी जी का सरकार का दोस्तों हम लोगों को वॉलपेपर चेंज करना है, चाहे वो लॉक स्क्रीन का है, चाहे वो दोस्तों यहाँ पर आपको होम स्क्रीन पर देखने को मिलता है। दोस्तों बहुत सारे आपने तरीके देख लिए होंगे जिससे दोस्तों आप लोगों को बताया गया होगा, लेकिन आज दोस्तों जो मैं आपको तरीका बताने जा रहा हूं दोस्तों जिससे वो आप लोग ईजिली अलग जो है वो कर सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पर आपको जस्ट इतना करना होगा दोस्तों, सबसे पहले हमें मोबाइल की सेटिंग में जाके चेंज करना है, या वहाँ पर दोस्तों हमें चेंज नहीं होगा तो फिर दोस्तों हमें करना क्या होगा। सबसे पहले दोस्तों आपको जस्ट बैक आ जाना है और मोबाइल की आपको सेटिंग ओपन कर लेनी है। जैसे आप सेटिंग को ओपन करते हो और यहाँ पर नीचे आ जाना है और यहाँ पर दोस्तों आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा एक जर्नल मैनेजमेंट का, आपने इस पर क्लिक करना और लास्ट पे आओगे यहाँ पर आपको एक रीसेट का ऑप्शन देखने को मिलता है, आप इस पर क्लिक कीजिएगा। और जैसे दोस्तों यहाँ पर आते हो, लेकिन ये फैक्ट्री डाटा रीसेट का जो ऑप्शन है वो आपका अनेबल नहीं होगा, ठीक है। अभी आपने दोस्तों करना इतना होगा, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा रीसेट एक्सेसिबिलिटी सेटिंग्स का, आपको इस पर क्लिक करके अपनी जितनी भी यहाँ पर सेटिंग्स हैं आपने इनको रीसेट कर लेना है। और उसके बाद आपने दोस्तों करना क्या है, यहाँ से आ जाना बैक, ठीक है। इससे दोस्तों आपका स्मार्टफोन स्विच ऑफ भी हो सकता है, यानी कि रिबूट भी हो सकता है। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहां पर आना है प्ले स्टोर में। जैसे आप प्ले स्टोर में आओगे दोस्तों यहां पर आपको सर्च करना है योमो, ठीक है। जैसे आप इसको सर्च करोगे दोस्तों यहां पर आपको जो है योमो लॉन्चर के नाम से ये ऐप देखने को मिल जाएगी प्ले स्टोर पर, और इसको इंस्टॉल कीजिएगा। जैसे हम इसको इंस्टॉल करते हैं, बाकी इसको जब मैं इसको इंस्टॉल कर लेता हूं।
बाकी दोस्तों यहाँ पर जो वो इंस्टॉल हो चुकी है, तो अभी हमारे पास जो है वो कुछ सेकंड लेगी, यानी कि डाउनलोड हमने इंस्टॉल कर ली है। तो यहाँ से दोस्तों ये बिल्कुल छोटी एमबी की एप्लीकेशन है जिसको दोस्तों आप लोग इजीली कर सकते हो। अब यहाँ से दोस्तों हम इसको ओपन करते हैं। जैसे हम इसको ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद कुछ आपको इस तरीके का ऑप्शन देखने को मिलेगा और नीचे आपको साइन इन विद गूगल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक कीजिएगा। और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना एक जीमेल सेलेक्ट कर लेना है। जैसे आप जीमेल आप अपना सेलेक्ट कर लोगे फिर दोस्तों यहाँ पर आपको ऑप्शन ये देखने को मिल जाएगा। सो अभी दोस्तों यहाँ पर आपको जितने भी ये वॉलपेपर्स देखने को मिल रहे हैं इनमें से दोस्तों हमें कोई भी चूज करना है। मान लो दोस्तों यहाँ पर हम ये वाला वॉलपेपर जो है वो चूज कर लेते हैं। उसके बाद आपको कुछ इस तरीके का पेज देखने को मिलेगा और नीचे आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों फिर आपको ये पेज देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर सिस्टम लॉन्चर आपका सिलेक्टेड होगा, यहाँ पर आपको दूसरा सिलेक्ट कर लेना है। जैसे आप सिलेक्ट करोगे ये ऑटोमेटिक दोस्तों आपको जो वो बैक लेकर आ जाएगी, देख सकते हो। अब यहाँ पर इसका ऑफिशियल जो है वो यहाँ पर जो वो हमें लॉन्चर देखने को मिल जाएगा कुछ इस तरीके से, और आपको बहुत आसानी से दोस्तों ये जो वो चेंज करके दे देगा। और आप दोस्तों बहुत सारी और वीडियोस देख लिए होंगे, लेकिन दोस्तों आप कोई भी और वीडियो ना देखिएगा जिसमें दोस्तों आपको बताया गया ऐसे चेंज कर ले, लेकिन ये ऐप का यूज करके दोस्तों आप इजीली चेंज कर सकते हो, जिससे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है।